जो चाहते, जो कहते हैं कि आपकी बहुमत नहीं है, अविश्वास प्रस्ताव ला रहे, विधानसभा चल रही है।
राज्यपाल ने कहा है, किसी ने नहीं सर, राज्यपाल ने कहा है। दो बार सर, दो बार सर, दो बार राज्यपाल ने आपको कहा है कि फ्लोर टेस्ट लीजिए, लालजी टंडन जी ने।
राज्यपाल राज्यपाल ने टी दे, देखिए, मैं जानता हूं क्या कानून और क्या राज्यपाल के अधिकार हैं।
जी।
राज्यपाल ने टीवी में देख लिया, मीडिया में सुन लिया जो उन्होंने कहा और कहा कि आपकी बहुमत नहीं है। ये राज्यपाल ने किस आधार पर कहा है? राज्यपाल ने उनको क्यों नहीं कहा आप भोपाल आके मेरे सामने पेश होइए? ये राज्यपाल उनको कहें कि मेरे सामने आइए, पेश होइए और तब मैं फ्लोर टेस्ट करवाऊंगा।
सर, लेकिन कहीं ना कहीं कमलनाथ जी आप मानते हैं कि आपकी रणनीति चूक गई, 22 विधायक चले जाते हैं, आपको इसकी जानकारी भी नहीं पड़ती है, और जब जानकारी पड़ती है वो बंगलोर चले गए, तब तक कहीं ना कहीं आपकी भी चूक हुई है, आप और दिग्विजय सिंह की, कि कहीं ना कहीं आपकी रणनीति जो है वो कमजोर पड़ गई।
मेरी मेरी रणनीति कोई कमजोर नहीं पड़ी। मैं जानता था BJP तो पिछले पंद्रह महीने से प्रयास कर रही थी कि इनको यहाँ ले जाएं, उनको वहाँ ले जाएं। मुझे जानकारी थी कि कुछ चले जाएंगे।
हम्म,
इसके बाद किस प्रलोभन के साथ, किस डरा के, किस धमका के ये बेंगलोर क्यों ले गए? क्या बेंगलोर जाने का कारण क्या था, कोई बता सकता है? उनकी सरकार, उनकी पुलिस, ये इनको राजस्थान ले जाते, ये इनको छत्तीसगढ़ ले जाते, ये इनको महाराष्ट्र ले जाते, हमारे पड़ोस के जो राज्य हैं वहां ले जाते।
हम्म, हम्म।
इनको कर्नाटक ले जाने की क्या आ, क्या कारण था?
सर आप, सर आपके विधायक जयपुर जाते हैं जहां आपकी सरकार है, उनके विधायक या बागी विधायक जाते हैं कर्नाटका जहां उनकी सरकार है।
इससे सिद्ध नहीं होता कि इसमें कितनी खोट है।
ये किस्सा कुर्सी का है सर, इसमें सब कुर्सी के लिए है, ये नंबर की लड़ाई अब है।
नहीं, बिल्कुल नहीं है। जो हाँ, अब ये ये मैं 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 आपको टोकना चाहता हूं, करेक्ट करना चाहता हूं। हमारे विधायक गए जयपुर, उनकी इच्छा से गए, उनके पास उनके हाथ में फोन, पूरे दिन घूमते रहे शहर, कोई रोक रुकावट नहीं।
जी, हम्म।
मंदिरों में गए, मॉल में गए, बाजार गए, उनके हाथ में उनका फोन। ये हमारे विधायकों का जयपुर जाना और वहां कर्नाटक में उनको बंद करना बिल्कुल अलग चीज है।
तो आपने कहा है कि आप भी जा, जाने के लिए तैयार है बेंगलोर। कल दिग्विजय सिंह गए थे, उन, उनको तो मिलने का मौका नहीं मिला। क्या आप भी जाएंगे बेंगलोर? आप तैयार है वहां बेंगलोर जा, जाकर उनसे बात करने के लिए? आपने मोबाइल में संपर्क करने की कोशिश की है?
नहीं, मैं नहीं मैं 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 मेरे कईयों से रोज संपर्क हो रहा है, इसीलिए तो मैं इतनी कॉन्फिडेंस से आपको ये बात कह रहा हूँ।
हम्म।
इसीलिए तो भाजपा वाले, भारतीय जनता पार्टी डरी हुई है, क्योंकि बहुत सारे मेरे से संपर्क में हैं जो कहते हैं ना तो हमने कांग्रेस छोड़ी है। वो तो उनसे जब प्रश्न पूछा, जब मीडिया को बुलाया था आपने कांग्रेस छोड़ी है, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया।
जी
सबने कहा हम कांग्रेस नहीं छोड़ेंगे, हमें आप किसी तरह भोपाल बुलवा लो, और वही हम कह रहे हैं।
सर, लेकिन कहीं
तो ये सब बात जो फर्जी बात है, भारतीय जनता पार्टी को डर था, इनको डर था, ये भी मैं अंत में कह दूं, मैं, मैं नहीं, मैं, मैं, मैं अंत में एक बात कह दूं, भारतीय जनता पार्टी का को डर था कि जो इनके पंद्रह साल के घोटाले हैं इनका खुलासा होने वाला है।
सर आप कह रहे हैं कोई मिसमैनेजमेंट सर जी जी।
भारतीय जनता पार्टी को डर था कि जो माफिया के खिलाफ हमने मुहिम चलाया है, जो मिलावट के खिलाफ हमने मुहिम चलाया है, पंद्रह साल इनको क्या संरक्षण मिलता रहा, ये कैसे पनपे पंद्रह साल में, इस सब का खुलासा होने वाला था।
हम्म हम्म जी सर सर ये आप कह रहे हैं
ये तो अपनी जान बचाने को कि पंद्रह साल के घोटालों की से जान बचाने के लिए ये कार्रवाई कर,
जी सर ये ये आपकी बात जहां भी हो, लेकिन आप सर आपके लोग गए हैं, ये कांग्रेसी सर कमलनाथ जी ये आपके लोग गए हैं, कांग्रेसी गए हैं, उनके साथ Jyotiraditya Scindia आपके बड़े नेता भी चले गए।
मैं, मैं बिल्कुल कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं और बड़े
कहीं ना कहीं ये एक साजिश थी, जो भी है रिबेलियन था, बगावत थी, लेकिन वो साफ कह रहे हैं वो Jyotiraditya Scindia के साथ है। कहीं ना कहीं सिंधिया जी ने आपकी सरकार को इस, इस मोड़ पर पहुंचाया है, ये मानते हैं आप ही के लोगों ने आपको दगा दिया।
अरे भाई, कर्नाटक बात के बंधक होके डरा के धमका के उनसे कुछ भी कहलवा लो, वो तो कहेंगे राजदीप सरदेसाई के साथ भी हम हैं।
हम्म
ये इसका कोई मतलब है? भोपाल आए, मीडिया के सामने जाए, क्यों इसमें डर है उनको?
हम्म
अगर ये स्वतंत्र है, खुले दिल से कह रहे हैं, खुले मन से कह रहे हैं, अपने दिल और दिमाग से कह रहे हैं, तो ये आके ये बात कहें, भोपाल में कहें।
हम्म हम्म
कर्नाटक में ये बैठ के एक ऐसे होटल में जहाँ पाँच सौ पुलिस वाले इनको गार्ड कर रहे हैं, एक दूसरे से भी नहीं मिलने देते,
हम्म सर लेकिन आपने छह विधायकों के इस्तीफे लिए सर, आपने छह मंत्रियों के इस्तीफे लिए, उनके लिए, बाकी बाकियों के क्यों नहीं लिए?
और ये कह रहे हैं कि नहीं आपकी बहुमत नहीं है। ये हिम्मत नहीं कि आप अविश्वास प्रस्ताव लाए।
आपने छह मंत्रियों के इस्तीफे लिए, बाकियों के क्यों नहीं लिए?
ये, ये, ये मैं, मैंने ये तो स्पीकर, मैंने जो छह मंत्री थे उनको बर्खास्त किया, उनको हटाया, मैंने तो इतना ही किया।
हम्म हम्म हम्म
अगर स्पीकर ने छह मंत्रियों के का इस्तीफा स्वीकार किया, ये आपको स्पीकर बताएंगे क्या आधार था उनका।
हम्म हम्म
जो मुझे जानकारी है, जो अखबारों से जानकारी है, उन्होंने किया क्योंकि इन्होंने उनको समय दिया था आने के लिए, इन्होंने ओथ का वायलेशन किया।
हम्म।
ये स्पीकर इसका जवाब देगा। मैं तो इसका जवाब दे सकता हूं कि मैंने बर्खास्त किया है, मैंने बिल्कुल बर्खास्त किया।